इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इस वीडियो में हम आपको ये बताने वाले हैं कि अगर आपके फ्रिज में लाइट आ रही है लेकिन पीछे के साइड कंप्रेसर को वहाँ से छूने पर ये पता चलता है कि कंप्रेसर गर्म है और फ्रिज cooling नहीं कर रहा, तो आपके फ्रिज में क्या-क्या समस्या हो सकता है उसके बारे में जानिए। काफ़ी सिंपल, बहुत आसान तरीके से इस वीडियो में हम बता रहे हैं। सबसे पहले ध्यान से ये देखना है कि कंप्रेसर को हाथ से छूने पर क्या वो चल रहा है अच्छे से या फिर नहीं चल रहा है, उस चीज़ को ध्यान देना है। अगर मान लो आपके फ्रिज की कंप्रेसर चल रहा है तो हो सकता है आपके फ्रिज में गैस ख़त्म हो गया हो या फिर चोकिंग की प्रॉब्लम हो, तो यहाँ पर चोकिंग होने पर ये जो फ़िल्टर है वो ठंडा होता है और गैस बिल्कुल भी ख़त्म हो जाए तो ये जितनी भी जाली है वो कहीं पर भी गर्म नहीं होता है। इस तरीके से आप पहचान सकते हो कि आपके फ्रिज की कंप्रेसर चल रहा है लेकिन cooling नहीं कर रहा। अब बात करते हैं कि इस कंप्रेसर को छूने से गर्म है और ये यहाँ पर देखिए दो छोटे-छोटे पार्ट लगे होते हैं। दोनों पार्ट को छूने से पहले आप बिजली की बोर्ड से पावर प्लग यानी कि अलग कर लें। उसके बाद यहाँ पर इनमें दो छोटे-छोटे पार्ट्स लगे होते हैं, तो इन दोनों पार्ट में से हमें इस चीज़ को चेक करना है, क्योंकि देखिए पावर इस पर गया है जिसके कारण ये कंप्रेसर हीट हो गया है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि प्रॉपर यानी कि इसको पावर इस रिले में देखिए दो पॉइंट होते हैं, तो एक पॉइंट ख़राब होने की वजह से कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हो पाता है। सिर्फ यहाँ पर न्यूट्रल फेज की पावर होता है जिसके कारण भी ये गर्म होते हैं। उस कंडीशन में आप अपने फ्रिज की इन दोनों पार्ट को भी चेक कर सकते हो, लेकिन इस चीज़ को चेक करें तो प्रॉब्लम पता चल जाएगा। काफ़ी सिंपल आसान होते हैं चेक करने के तरीके। कैसे चेक करते हैं चलिए मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। तो फिर उसको चेक करने के लिए यहाँ पर हम इस तरीके से कंटिन्यूटी का यूज़ करते हैं। देखिए चेक करना काफ़ी सिंपल होते हैं। इस पार्ट को इस तरीके से निकाल लें और इसके जो दो होल बने हुए हैं दोनों होल में इस तरीके से आप ऐसे करके लगाएं। फिर यहाँ पर देखिए कंटिन्यूटी अगर बता रहा है तो ये वाला पार्ट सही है, अगर कंटिन्यूटी नहीं बताएगा तो ये वाला पार्ट ख़राब है। ठीक इसी तरीके से इस पार्ट को भी आप चेक कर सकते हो। ये देखिए कंटिन्यूटी बता रहा है तो ये पार्ट ठीक है, नहीं बताएगा तो ख़राब है। लेकिन हमने अक्सर जो पाया है ये वाला पार्ट सही होता है, इस रिले के एक पॉइंट ख़राब होने के कारण सिर्फ कंप्रेसर तक न्यूट्रल फेज तो पहुंचता है लेकिन स्टार्ट नहीं हो पाता है, जिसके कारण से ये हीट हो जाता है और काम नहीं करता। तो आप अपने फ्रिज की रिले ऑयल को ज़रूर चेक करके देखें ताकि आपकी प्रॉब्लम्स हो सकता है। जो हम इस वीडियो में दिखा रहे हैं वही हो तो 100% फ्री में और अपने ही घर पर ठीक कर सकते हो, चेक कर सकते हो। फिर से लाएंगे नई वीडियो नई जानकारी लेकर।